पीछे आनों बादो दो प्रुक मंत्री को बर्खास्त करना चाहिए इस्तिफार देना चाहिए फाइयार होने पर ये तो चार्ज सीटेड है ऐसे ब्रहश्ट्याचारी लोगों को मंत्री मंदल में बैठा कर सत्ता चलाना पूर्णत गलत है प्रुक मंत्री को हर हाल में रिजान करना चाहिए इसको मार जी खुदी परंपरा बना के रखने हुए है कि जिसके चार सीट होगा उसको रिजान करांगे बिहार बिधान मंडल मौनसुन सत्र का आज दूसरा दिन था और दूसरे दिन भी काफी हंगामा उयदार रहा शुरू होने से पहले ही पोटिकों में आकर तमाम जो महागणवंदन के बिधायक थे वो केंदर सरकार के खिलाफ नारेवाजी कर रहे तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी तेस्वी आदब पे जो चार सीट हुई है उसको लेकर के हंगामा कर रहे थी और इस्थिपी की मांग कर रहे हैं तो उत्मुक मंत्री को बर्खास करना चाहिए इस्थिफा लेना चाहिए आप रश्टाचार पर जीरो टोलन्स की बात करते हैं सुन सक्र में यह नहीं तो भरश्टाचारी निहार की गंता की गारी कमाई लुटने वाला सत्ता और सरकार में बैठेगा मिखास ठप है अप राधियों का मनोबल चरम पर है कैसे हम सरकार को मिश्चित दौर पर इनकों इस दिखा लेना चाहिए या बरखास करते हैं सुपरीम सुपरीम पोर्ट का भी आदेश है और चार सीटेड मंत्री मंदल में नहीं रह सकता है और परंपड़ा भी रही है जब पूर मुक मंत्री जीतान राम मांजी मान्ये आरन सिंग, मान्ये रमाधार सिंग, मान्ये मंजू बर्मा, मान्ये बेवाला चोधि और कातिक सिंग को जब मुक मंत्री ने हटाया एफ हाईयार होने पर ये तो चार सीटेड है अईसे ब्रहष्ट्याचारी लोगों को मंत्री मंदल में बैठा कर सत्ता चलाना पूर्णत गलत है ये लोगों के साथ भी सभास अधात है, इसको कतः सुकार नहीं किया गया लगता है नितीज कुमारे ऐसा करेंगे, वो तो कारी में बठा करेंगे लोगों के लिए सिधान तवेहिन राजनित कर रहा है, सदन के अंदर और सदन के बाहर हम लोग दिवस करेंगे, वो इससे लोगों को बरकास्त करेंगे लोग खूद जिनकी नहीतिकता समाप्त हो जाती है, जो ये कर्म करते हैं, वो डरे रहते हैं दोर दोर की रादिनित वो बहुत ज्यादा विहार में कर चुके इसलिए डरे सामे मुकमंत्री का ये आवाई निकल रहा है देखिए तेजिस्वी यादर चार सीट हुआ है और चार सीटे मुकमंत्री को हर हाल में रिजाइन करना चाहिए पषिए इसको मार्जी खुदी परंपरा बना करके रखे हुए है जिसके चार सीट होगा उसको रिजाइन करांगे जीतन ना मार्जी इसके उधारन है वो एक दली थेव इसलिए उनको रिजाइन करा दिया गिया बेवाला चोधरी है और ऐसे कई सतस हैं जिनको उन्होंने रिजाइन करवाया आज इनको क्या हो गिया साप सुन गिया है आज पी सियम चार सीटेट है और गारी में लेके घुलते हैं बगल में बठा रहे हैं सरकार चला रहे हैं इनको हर हाल में रिजाइन करवाना चाहिए य स्थिपा कार रहा है है तो और हम स्थिपा की मांग कर रहा हैं तो वह हैं तो हर हाल में इस्थिपा देना होगा नहीं देंगे तो हम लोग इसी तरह अंगामा करते रहेंगे और सदन के अंदर भी अबाज उठाएंगे और जो विधान सभा अध्यक्ष है उनसे कहेंगे कि जिस तरह से तेश्वी आदब के उपर चार सीट की गई है तो उन्हें हुआ हुआ है